आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Nepenthes, utricularia, drosera और gulmohar. यहाँ पे बोला गया है कि इन चारों में से कौन सा ऑड वन आउट है। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो Nepenthes, utricularia और drosera ये तीनों ऐसे प्लांट्स हैं जो कि बेसिकली किसमें आते हैं, तो ये काउंट किए जाते हैं as a carnivorous plant. Carnivorous plant इसीलिए कहा जाता है कि ये कैच करते हैं इंसेक्ट्स को और उन इंसेक्ट्स में क्या करते हैं कि कुछ ऐसे एंजाइम्स को डाल देते हैं जो एंजाइम्स इंसेक्ट्स के अंदर लाइसिस करते हैं और इंसेक्ट्स का जो भी फूड या फिर न्यूट्रिशन रहता है वो यहाँ पे अब्जॉर्व किया हुआ पाया जाता है या फिर अब्जॉर्व होता है by all this three plants. इसलिए इन तीनों को क्या कहा जाता है कि कार्निवोरस प्लांट हिसाब से जाना जाता है। और क्या होता है कि ये तीनों प्लांट होते हुए भी हेटेरोट्रॉफी जो है वो शो करते हैं। हेटेरोट्रॉफी जो है ये basically without making food depends on other को कहा जाता है, जो कि ये तीनों शो करते हैं। लेकिन वहीं पे अगर gulmohar का बात किया जाए तो ये ऐसे प्लांट होते हैं जो कि, अ, बाकायदा से फोटोसिंथेसिस करते हैं और सिर्फ फोटोसिंथेसिस से ही ये अपना खाना खुद, यानी हम लोग कह सकते हैं कि ऑटोट्रॉफी ही शो करते हैं। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि जो ऑड वन आउट है वो इन चारों में से हो जाएगा gulmohar और उसी को हम यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।